पाँच राज्यों में चुनाव की घोषणा, नतीजे तीन दिसंबर को। मध्य प्रदेश में सत्रह, राजस्थान में तेईस, छत्तीसगढ़ में सात और सत्रह नवंबर को वोटिंग।
नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है। मुख्य चुनाव आयुक्त सीईसी राजीव कुमार ने सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि छत्तीसगढ़ में दो फेज में सात और सत्रह नवंबर को वोटिंग होगी। इसके अलावा मध्य प्रदेश में सत्रह नवंबर और राजस्थान में तेईस नवंबर को सिंगल फेज में चुनाव होगा। मिजोरम में सात नवंबर और तेलंगाना में तीस नवंबर को एक ही फेज में वोट डाले जाएँगे। पाँचों राज्यों का रिजल्ट तीन दिसंबर को एक साथ आएगा। पिछले विधानसभा चुनाव में पाँच राज्यों में पार्टीवार क्या स्थिति थी? 2018 में मध्य प्रदेश में 15 महीने सीएम रहे kamalnath, इस्तीफे के बाद शिवराज बने मुख्यमंत्री। मध्य प्रदेश में पिछले विधानसभा चुनाव के बाद काफी सियासी ड्रामा हुआ था। चुनाव रिजल्ट में कांग्रेस को भाजपा से पाँच सीटें ज्यादा मिली थीं। कांग्रेस के पास 114 सीटें थीं, वहीं बीजेपी के खाते में 109 सीटें आई थीं। बसपा को दो और सपा को एक सीट पर जीत मिली थी। कांग्रेस ने गठजोड़ करके बहुमत का 116 का आंकड़ा पा लिया और kamalnath राज्य के मुख्यमंत्री बन गए। कांग्रेस की सरकार 15 महीने ही टिक पाई। दरअसल कांग्रेस के 22 विधायकों ने इस्तीफा दे दिया। इसमें छह मंत्री शामिल थे। स्पीकर ने मंत्रियों का इस्तीफा स्वीकार कर लिया। इस्तीफे के कारण kamalnath सरकार अल्पमत में आ गई। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुँचा। कोर्ट ने kamalnath सरकार को फ्लोर टेस्ट कराने का आदेश दिया, मगर फ्लोर टेस्ट से पहले kamalnath ने सीएम पद से इस्तीफा दे दिया। बाद में भाजपा ने बागी विधायकों को मिलाकर अपने पास 127 विधायक कर लिए और सरकार बनाई। shivrajsingh चौहान चौथी बार राज्य के मुख्यमंत्री बने। 25 सालों से राजस्थान में हर बार बदलती है सरकार। 2018 में गहलोत बने मुख्यमंत्री। राजस्थान में कुल 200 विधानसभा सीट है। 2018 में यहाँ 119 विधानसभा सीटों पर चुनाव हुए थे। अलवर की रामगढ़ सीट पर बसपा प्रत्याशी लक्ष्मण सिंह का हार्ट अटैक से निधन हो गया था, जिसके चलते एक सीट पर चुनाव स्थगित कर दिए गए थे। एक सौ निन्यानवे सीटों पर हुए चुनाव में कांग्रेस को निन्यानवे सीट मिली थी। रालोद ने यहाँ कांग्रेस को समर्थन किया, जिसके खाते में एक सीट आई। इस तरह कांग्रेस को 100 सीटें मिली और सरकार बनाई। बाद में 2019 में हुए रामगढ़ सीट के चुनाव में भी कांग्रेस की उम्मीदवार जीती, जिससे कांग्रेस के पास 101 सीटें हो गईं। कांग्रेस ने अशोक गहलोत को राज्य का मुख्यमंत्री बनाया। छत्तीसगढ़ में 15 साल बाद कांग्रेस की सरकार बनी। भूपेश बघेल सीएम बने। छत्तीसगढ़ में 2018 में हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने 15 साल बाद सत्ता में वापसी की। 90 सीटों पर हुए विधानसभा चुनाव नतीजे में कांग्रेस को दो तिहाई बहुमत मिला। भाजपा के खाते में जहाँ सिर्फ 15 सीटें आईं, वहीं कांग्रेस को अड़सठ सीटें मिली थीं। बाद में कुछ विधायकों ने पार्टी बदली। मौजूदा वक्त में छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के पास इकहत्तर विधायक, भाजपा के पास तेरह विधायक, बसपा के पास दो, तीन विधायक जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ पार्टी के हैं और एक रिक्त है। राज्य में मौजूदा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हैं। 2018 में तेलंगाना विधानसभा चुनाव में बीजेपी को मिली थी सिर्फ एक सीट। तेलंगाना में 2018 में हुए विधानसभा चुनाव में बीजेपी को सिर्फ एक सीट मिली थी। मौजूदा मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की पार्टी टीआरएस 2022 को पार्टी का नाम तेलंगाना राष्ट्र समिति से बदलकर भारत राष्ट्र समिति कर दिया गया, को सबसे ज़्यादा अट्ठासी सीट मिली थी। वहीं कांग्रेस के खाते में 19 सीटें आईं। मौजूदा स्थिति की बात करें तो सत्ताधारी पार्टी के पास इस वक्त 119 विधानसभा सीटों में से 101 विधायक हैं। वहीं असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम के पास सात विधायक हैं, जबकि कांग्रेस के पास पाँच, भाजपा के पास तीन, एआईएफबी के पास एक, एक नॉमिनेटेड और एक निर्दलीय विधायक हैं। मिजोरम में 10 साल बाद एमएनएफ की वापसी, भाजपा जीत पाई सिर्फ एक सीट। मिजोरम में 2018 विधानसभा चुनाव में 10 साल बाद मिजो नेशनल फ्रंट एमएनएफ की वापसी हुई। कुल 40 सीटों पर हुए चुनाव में एमएनएफ को 26 सीटें मिली, वहीं कांग्रेस के खाते में पाँच सीटें आईं। इसके अलावा जोरम पीपल्स मूवमेंट को आठ सीटें मिली और एक सीट भाजपा के खाते में आई। सत्ताधारी मिजो नेशनल फ्रंट पार्टी ने जोरामथांगा को सीएम बनाया। विधानसभा की मौजूदा स्थिति की बात करें तो मिजो नेशनल फ्रंट के पास इस समय 28 विधायक हैं। कांग्रेस के पास पाँच, जोरम पीपल्स मूवमेंट के पास एक, भाजपा के पास एक और पाँच निर्दलीय हैं। विधानसभा चुनाव से पहले केंद्र सरकार का महिला दांव। केंद्र सरकार ने 18 से 22 सितंबर तक संसद का विशेष सत्र बुलाया था। चर्चा थी कि इस सेशन में वन नेशन वन इलेक्शन से जुड़ा बिल पेश किया जा सकता है, मगर मोदी सरकार ने महिला आरक्षण बिल पेश कर सबको चौंका दिया। सरकार ने इसे नारी शक्ति वंदन अधिनियम नाम दिया। यह बिल 20 सितंबर को लोकसभा में पेश हुआ, जहां पक्ष में चार सौ चौवन वोट पड़े, वहीं दो लोगों ने विरोध में वोट किया। वहीं 21 सितंबर को राज्यसभा में पूर्ण बहुमत से पास हुआ। आठ दिन बाद 29 सितंबर को बिल को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई और यह कानून बन गया। इस बिल के पास होने से मोदी सरकार को पांचों राज्यों में विधानसभा चुनाव में कितना फायदा होगा, ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि पांच राज्यों में से तीन राजस्थान, मध्य प्रदेश और तेलंगाना में महिला वोटर्स की संख्या ज्यादा है। इंडिया गठबंधन बनने के बावजूद तीन राज्यों में कांग्रेस वर्सेस आप। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के खिलाफ आप चुनाव लड़ रही है। बीजेपी के खिलाफ तैयार हुई विपक्षी गठबंधन इंडिया में कांग्रेस और आप दोनों शामिल हैं, मगर विधानसभा चुनाव में दोनों एक दूसरे के खिलाफ लड़ रही हैं। 2018 में आम आदमी पार्टी छत्तीसगढ़ में पचासी, मध्य प्रदेश में 208, राजस्थान में 142, तेलंगाना में 41 सीटों पर चुनाव लड़ी, मगर कहीं भी जीत नहीं मिली। पिछले प्रदर्शन को देखते हुए कांग्रेस को इन राज्यों में शायद ही आपसे कोई नुकसान हो। 2018 में आम आदमी पार्टी छत्तीसगढ़ में पचासी, मध्य प्रदेश में 208, राजस्थान में 142, तेलंगाना में 41 सीटों पर चुनाव लड़ी, मगर कहीं भी जीत नहीं मिली। पिछले प्रदर्शन को देखते हुए कांग्रेस को इन राज्यों में शायद ही आपसे कोई नुकसान हो।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।